नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो बात करेंगे आज Nifty के बारे में, Nifty 50 में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उन सब के बारे में। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Nifty की वीडियो। Nifty की वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए, Nifty की हम बात करेंगे, पहले Nifty इंडेक्स के बारे में हम एनालिसिस करेंगे, उसके बाद Nifty 50 में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो देखिए, मैंने Nifty 50 का चार्ट आप लोगों के सामने खोल लिया है। तो यहाँ पर आप जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 25 नवंबर, ये जो कैंडल आप देख रहे हैं रेड कलर की कैंडल, ये 25 नवंबर की कैंडल है। अब 25 नवंबर की कैंडल के बाद यहाँ पर हमको कोई अच्छी मूव देखने को नहीं मिली है। अगर आप यहाँ पर देखें तो या तो आपको देखिए यहाँ पर हैमर दिखेगा, या तो आपको डोजी मिलेगी, या शूटिंग अपना इन्वर्टेड हैमर वगैरह। तो मतलब इसी तरह की कैंडल यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर हम 1, 2 और 3 इन 3 दिन कैंडलों को छोड़ दें तो इसके बाद हमको सारी कैंडलें hammer, shooting star, hammer, shooting star, hammer, shooting star type के देखने को मिल रही है और Nifty 50 कंटिन्यू ऊपर की तरफ जाते जा रहा है। आप देखिए, जहां से ये हैमर बनना चालू हुआ था उस टाइम Nifty 12,800 पे ट्रेड कर रहा था और फाइनली देखिए यहाँ पर जो अब हाई लगा हुआ है वो 13,800 के आसपास मान लीजिए। मीन्स यहाँ पर 1000 पॉइंट्स की मूवमेंट हो चुकी है और Nifty कंटिन्यू ऊपर की तरफ जा रहा है। बट मतलब कोई जबरदस्त मूव हमको देखने को नहीं मिल रही है 25 नवंबर के बाद से। तो फाइनली देखिए, आज भी जो Nifty ने जो हाई लगाया वो हाई लगाया 13,771 का और जो कल का हाई था वो 13,773 का था। तो ऑलमोस्ट हम ये कह सकते हैं कि हम जो है कल के हाई के आसपास ही आज हम कहीं जाके टच हुए और उसके बाद हम वहां से फिर रिवर्स हो गए। देखिए, अगर हम स्टार्टिंग के सेशन में देखें तो आप यहाँ पर क्लियर कट देख सकते हैं कि नीचे से एक बाइंग आई हुई है, ठीक है। तो मींस कहने का मतलब यह है कि सेलर यहाँ पर जो है नीचे लेकर जाने की कोशिश कर रहे हैं, बट यहाँ पर बायर्स इतने एक्टिव हैं कि तुरंत इसको जो है कवर कर ले रहे हैं। मीन्स मतलब वो अपनी पोजीशन बना ले रहे हैं और सेलर को यहाँ पर हावी नहीं होने दे रहे हैं। जैसा कि हमने इससे पहले बैंक Nifty की वीडियो में देखा, वहां पर सेलर्स कुछ ज्यादा हैवी दिख रहे हैं कंपेयर टू बायर, और यहां पर हम देख रहे हैं कि मतलब Nifty अभी भी ज्यादा स्ट्रांग लग रही है Nifty बैंक से। तो हम चलते हैं 15 मिनट के चार्ट में और एनालिसिस करेंगे कि आज बैंक Nifty में आज सारे दिन किस तरह से मूव हुई। पहले मैं ये ट्रेंड लाइन वगैरह डिलीट कर देता हूं और उसका आपको फ्रेश ट्रेंड लाइन यहाँ पर मैं ड्रॉ करके दिखाने वाला हूँ। तो फाइनली यहाँ पर देखिए, आज जो यहाँ पर Nifty की जो स्टार्टिंग हुई थी, ये हमारी कैंडल है 9:15 की। तो देखिए, अब मैं यहाँ पर 5 मिनट का चार्ट लगाऊंगा और आपको एक चीज दिखाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर कंटिन्यू देखिए आप जो है लॉजिक के साथ ट्रेड करिए। ये देखिए यहाँ पर जो Nifty की आज ओपनिंग हुई थी, तो ओपनिंग देखिए यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपको डबल टॉप पैटर्न यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो ये हमारा 9:15 का कैंडल था, 5 मिनट की कैंडल ये 9:15 की थी और यहाँ पर क्लियर कट था कि जैसे ही ये मतलब इस लेवल को टेस्ट करेगा 13,770-72 के लेवल को, यहाँ से क्लियर कट एक सेलिंग आने वाली है। दूसरा अगर मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर चर्चा करूं तो ये हमारे पास एक इस तरह से ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ करके रखी हुई थी। तो ये जैसे ही फाइनली जब ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया तो हमको यहाँ पर क्लियर कट यहाँ पर कंफर्म होगा कि जो है अभी Nifty जो है नीचे की तरफ जाने वाली है। देखिए यहाँ पर कंफर्मेशन कई थे, यहाँ पर देखिए कंटिन्यू यहाँ पर जो कल का जो लो लगा हुआ था, स्विंग लो लगा हुआ था, उसको जब यहाँ पर Nifty ने ब्रेक किया तो यहाँ पर मैंने अपने ऑप्शन ग्रुप में Nifty की जो है पुट भी यहाँ पर बाइंग करने के लिए दी थी। और फाइनली देखिए कुछ ही मिनटों में यहाँ पर अगर आप ध्यान दें कि मतलब एक घंटे के अंदर यहाँ पर काफी तेज एक मूव देखने को मिली। अब यहाँ पर हम चर्चा करेंगे एक ट्रेंड लाइन की, ठीक है। मैं आप लोगों को यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाऊंगा 15 मिनट के चार्ट में। अब देखिए क्यों Nifty बाउंस बैक हुई, उसके पीछे का कारण क्या था, वो चीजें सारे हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। अब देखिए मैं यहाँ से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। अब इस ट्रेंड लाइन को देखिए, हमको देखिए एक यहाँ पर मिला हुआ है लो, ये लो को हमने पकड़ा और ये जो है देखिए जो गिरावट हुई थी, अब इसको हमने इसका टेस्ट कर दिया। तो देखिए जब उस टाइम हमने ये देखिए इसके साथ हमने टच किया तो उस टाइम हमारे पास अगला लो नहीं था। इसके बाद देखिए अगर हम इसको इस ट्रेंड लाइन को इस तरह से एक्सटेंड कर देंगे तो यहाँ से बाउंस बैक हुआ, बाउंस बैक होने के बाद कुछ ऊपर की तरफ गया। अब देखिए यहाँ पर बाउंस बैक होने का सिर्फ एक ही कारण नहीं था कि ट्रेंड लाइन की। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल था, ये देखिए ये एक सपोर्ट लेवल भी था। सो इसको जो है Nifty ने जो है रिस्पेक्ट किया और रिस्पेक्ट करने के बाद ट्रेंड लाइन का और इस हॉरिजॉन्टल का यहाँ पर सपोर्ट मिला और बाउंस बैक हुआ। बाउंस बैक होने के कुछ टाइम के बाद देखिए यहाँ पर जो है कुछ करेक्शन हुई है। करेक्शन होने के बाद क्लियर कट देखिए ऊपर की तरफ हम गए और कहां तक गए, ये जो हमने डबल टॉप पैटर्न हमारा जो बना हुआ था उसके आसपास गए। और फाइनली अब हमने 5 मिनट के चार्ट में अगर ध्यान से देखें तो हमने एक ट्रिपल टॉप पैटर्न बनाया। अब कल के लिए हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, किस तरह से हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे मंडे के सेशन में किस तरह से हम ट्रेड कर सकते हैं। अब देखिए ये ट्रेंड लाइन हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे ये ट्रेंड, जैसे मैंने आपको ये ट्रेंड लाइन में ड्रॉ करके दिखाया था, इस ट्रेंड लाइन के बारे में देखिए, ठीक है, जैसे ही ब्रेकआउट हुआ तो अब हमारे लिए ये ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट है। अब ये जैसे मान लीजिए यहाँ पर अगर Nifty की फ्लैट ओपनिंग होती है और फ्लैट ओपनिंग होने के बाद यहाँ पर अगर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है तो ये बहुत अच्छी एक एंट्री होगी। सो हम यहाँ पर एक एंट्री ले सकते हैं, सेल की एंट्री बना सकते हैं। यहाँ पर ये सपोर्ट लेवल भी ब्रेक होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। ये सपोर्ट लेवल और ये ट्रेंड लाइन, ये दोनों जब ब्रेक हो तो उसके बाद हम देखिए यहाँ पर 13,730 के आसपास एंट्री बनाकर हम जो है 13,664 के आसपास जो है हम जा सकते हैं। हमारे पास अगला सपोर्ट यही है। तो ये थी फ्लैट ओपनिंग की बात। अब हम बात करेंगे गैप अप ओपनिंग की और गैप डाउन ओपनिंग की। मान लीजिए यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है और कहीं 13,660 के आसपास आपको यहाँ पर Nifty मिलता है तो यहाँ से एक बाउंस बैक हो सकता है। यहाँ पर देखिए एक यहाँ बॉटम लगा हुआ है, दूसरा बॉटम यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न कंप्लीट होगा और यहाँ से एक बाउंस बैक हो सकता है। सो ये हमारा बाइंग लेवल है 13,660 का, इसका ध्यान रखिएगा। अब मान लीजिए यहाँ पर अगर Nifty की गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो गैप अप ओपनिंग में आपको कम से कम एक प्राइस एक्शन का वेट करना है। प्राइस एक्शन के बाद जब वो हाई को क्रॉस करता है तो आपको वहां पर ट्रेड बनाना है। सो ये हम इस तरह से मंडे को हम ट्रेड कर सकते हैं। देखिए ट्रेड करिए, ट्रेड के अंदर आपके लॉजिक जरूर होना चाहिए, आप क्यों ट्रेड ले रहे हैं आपको उसका रीजन पता होना चाहिए। स्टॉप लॉस के साथ आप ट्रेड करिए, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ आप ट्रेड करिए। आप बात करेंगे Nifty में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में। तो फाइनली देखिए मैंने यहाँ पर अडानी पोर्ट का चार्ट लगाया हुआ है। अडानी पोर्ट देखिए कंटिन्यू हमको यहाँ पर एक रेंज, यहाँ पर रेंज में काम हो रहा है। अब मैं इसको जो है इसको थोड़ा सा ऊपर करूंगा यहाँ पर, because ये जो है ब्रेकआउट अभी सक्सेस नहीं हो पाया।
क्योंकि यहाँ पर आप देखिए अब 480 और नीचे जो है 460, तो ये 20 पॉइंट्स की रेंज है। अभी जिस तरह भी ब्रेकआउट करेगा या ब्रेकडाउन करेगा हम 20 पॉइंट्स के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एशियन पेंट्स। तो एशियन पेंट्स देखिए मैं आप लोगों को कंटिन्यू यहाँ पर मैंने दिया था पोजीशन ट्रेडर्स जो है 2250 के आसपास दिया था और 2250 से देखिए जो इसने हाई लगाया वो 2650 के आसपास का लगा दिया है। मीन्स आप कह सकते हैं 90 पॉइंट के आसपास हम जो है ऊपर जा चुके हैं। अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर हमको किस तरह से ट्रेड करना है। अब 2600 के ऊपर अगर मंडे को एशियन पेंट ट्रेड करता है तो हम 2600 के ऊपर ट्रेड कर सकते हैं, 2625 और 2650 के टारगेट के लिए। दूसरा एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैं एक छोटी सी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूंगा। ये ट्रेंड लाइन है, अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है और नीचे की तरफ आता है तो हम यहाँ पर बियरिश होने वाले हैं। बहुत ज्यादा बियरिश नहीं, बट यहाँ पर कुछ यहाँ पर गिरावट जरूर आ सकती है, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। मीन्स सब कहने का मतलब ये है कि अगर 2560 के नीचे क्लोजिंग यहाँ पर आती है तो हम 2500 के टारगेट यहाँ पर बहुत जल्दी देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा एक्सिस बैंक। तो मैंने एक्सिस बैंकिंग की मैंने वीडियो बना दी है, आप वहां पर जाकर देख लीजिएगा। अगला हमारा है बजाज ऑटो। तो देखिए बजाज ऑटो हम काफी देर तक यहाँ पर सस्टेन कर रहे हैं। ये एक ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकआउट जो हुआ था 2 दिसंबर को हुआ था। उसके बाद कंटिन्यू देखिए हम रीटेस्ट करते हुए सस्टेन करते रहे, काफी दिन से हम यहाँ पर सस्टेन करें। फाइनली जो है आज देखिए यहाँ पर एक रेड कैंडल बनी है, पूरी हरी भरी कैंडल बनी है। अब यहाँ पर आप मंडे के लिए आप यहाँ पर क्लियर कट बाइंग के लिए जा सकते हैं। जो आपको बाइंग के लिए जाना है वो 3370 की क्लोजिंग के ऊपर आप यहाँ पर बाइंग कर लिए, वो एक सेफ बाइंग होगी। वहां से जो है आप छोटा सा स्टॉप लॉस रखकर लॉन्ग कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा बजाज फाइनेंस। तो बजाज फाइनेंस का देखिए यहाँ पर लेवल मैंने बताया था 4950 के ऊपर अगर निकलेगा तो यहाँ पर पोजिशनल ट्रेडर्स बाय कर सकते हैं। Because अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक फ्लैग पैटर्न बना हुआ था और फाइनली फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट आ चुका है। और यहाँ पर अभी कैंडल जो यहाँ पर बनी हुई है बहुत जबरदस्त कैंडल बनी हुई है, इसको हम इनसाइड कैंडल स्ट्रेटेजी के अंतर्गत लेकर आते हैं। तो अब यहाँ पर जो बाइंग करनी है वो आपको यहाँ पर बाइंग करनी लेवल मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर 5305 रुपए के ऊपर निकलता है तो आप यहाँ पर क्लियर कट बाइंग के लिए जा सकते हैं। 5400 5500 हमारे यहाँ पर टारगेट है। नेक्स्ट है हमारा बजाज फिनसर्व। तो बजाज फिनसर्व देखिए जिस तरह से बजाज फिनसर्व फाइनेंस ने ब्रेकआउट करने के बाद कंटिन्यू ऊपर की तरफ निकला है, बजाज फिनसर्व में वो तेजी हमको नहीं देखने को मिल रही है। अब मैं यहाँ पर देखिए एक छोटा सा ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ। इस ट्रेंड लाइन का जैसे ब्रेकआउट होता है आप यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद लॉन्ग के लिए जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइन बिल्कुल क्लियर कट नहीं दिखाई दे रहा होगा, सो मैं आप लोगों को यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम में दिखा देता हूँ। ये देखिए ये जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है ये इस तरह से हम इसको लेंगे, छोटे टाइम फ्रेम में जाकर देखिएगा तो ये ट्रेंड लाइन को आप इस तरह से लीजिए। ये ट्रेंड लाइन का जब ब्रेकआउट होता है तो इसके बाद आप जो है बाइंग के लिए जा सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करेंगे अपने अगले स्टॉक की। अगला स्टॉक है हमारा बीपीसीएल, ट्रायंगल पैटर्न में काम कर रहा है अभी कंटिन्यू। देखिए हमने पिछले वीक भी मैंने आप लोगों को ये बताया था कि ट्रायंगल पैटर्न में ही काम कर रहा है। सो इस ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट होने दीजिए, ब्रेकआउट हो, ब्रेक डाउन हो, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो या नीचे की तरफ ब्रेक डाउन हो, जिस तरफ निकलेगा उस तरफ हो लीजिए, ठीक है। यहाँ पर कोई वो नहीं है कि मतलब नहीं हमारा एक व्यू बनाकर चलना है, व्यू कुछ भी नहीं बनाना है। ये ट्रायंगल पैटर्न है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न इसको हम बोलते हैं टेक्निकल एनालिसिस की लैंग्वेज में। अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है तो हमारा यहाँ पर टारगेट जो है 429 रुपए का होने वाला है। नेक्स्ट है हमारा भारतीय एयरटेल। तो भारतीय एयरटेल को देखिए, भारतीय एयरटेल भी मैंने आपको यहाँ पर दिया था 500 की क्लोजिंग के ऊपर और फाइनली देखिए ये भी कंटिन्यू सस्टेन हो रहा है। इसको आप बाइंग करिए 520 रुपए की क्लोजिंग के ऊपर। 520 रुपए की क्लोजिंग के ऊपर निकलता है तो हमारा वीकली टारगेट जो है वो कम से कम 580 रुपए का है। नेक्स्ट है हमारा ब्रिटानिया। तो ब्रिटानिया देखिए यहाँ हर्डल में फंसा हुआ है। ऊपर से देखिए जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करके आपको बताई थी, ये ट्रेंड लाइन और नीचे से देखिए एक चैनल पैटर्न। तो एक तो ये इसका हर्डल हो गया, दूसरा चैनल पैटर्न अभी इसका हर्डल बना हुआ है, तीसरा ये जो रेजिस्टेंस इसका यहाँ पर आप देख रहे हैं 3800 के लेवल पर। तो ये तीन हर्डल इसके लिए बने हुए हैं। अब जब तक ये 3800 की ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है तब तक आप इसमें ना बाइंग की तरफ मत देखिए, अदरवाइज आप सेल की तरफ भी अभी बिल्कुल मत देखिए। बहुत सारे स्टॉक हैं ट्रेड करने के लिए, ठीक है, तो उसमें ट्रेड बनाइए, जबरदस्ती किसी स्टॉक में ट्रेड मत करिए। नेक्स्ट है हमारा सिप्ला। तो सिप्ला देखिए फाइनली इसकी जो रेंज बनी हुई है, ऊपर की रेंज देखिए यहाँ पर रेंज में काम कर रहा है, ऊपर 820 की रेंज है, नीचे जो है 700 की रेंज है, तो ये 120 पॉइंट्स की रेंज है। और यहाँ पर फाइनली एक रेजिस्टेंस ये फेस कर रहा है 800 के लेवल पर। 800 का लेवल क्रॉस करेगा तो हम यहाँ पर 820 का लेवल देखेंगे। जब 820 की यहाँ पर ब्रेकआउट हो जाएगा, 820 के ऊपर यहाँ पर जब क्लोजिंग आ जाएगी तो हम यहाँ पर 900 का टारगेट लेके चल रहे हैं वीकली एनालिसिस के लिए। नेक्स्ट है हमारा कोल इंडिया। कोल इंडिया मैंने यहाँ पर दिया था, देखिए यहाँ पर ट्रेंड लाइन एक मैंने ड्रॉ करी थी, ब्रेकआउट पे मैंने आपको दिया था 137 रुपए के ऊपर बाइंग करने के लिए। फाइनली देखिए 146 रुपए का यहाँ पर हमको जो है टारगेट यहाँ पर हमारा अचीव हुआ। अब 146 रुपए के ऊपर निकलता है तो हम 150 और 155 रुपए के लिए जा सकते हैं। डिविस लैब बहुत जबरदस्त ब्रेकआउट दिया है, देखिए यहाँ पर कल ही जो है डिविस लैब में जबरदस्त एक ब्रेकआउट हो गया था। और फाइनली ये जो कैंडल है, ये कैंडल एक बहुत जबरदस्त कैंडल इसको माना जाता है। इसको देखिए हम जो है इनसाइड कैंडल के अंदर हम लेकर आते हैं। अब इसमें जो है 3860 के ऊपर आप जो है बाइंग करिए, टारगेट यहाँ पर 4000 और 4200 का है वीकली। नेक्स्ट है हमारा डॉक्टर रेड्डी। डॉक्टर रेड्डी ने देखिए काफी दिन, कितने दिनों से सस्टेन करते करते ये 21 अक्टूबर से लेकर ये दिसंबर तक की ये देखिए आ गया। आज जो है 17 दिसंबर के बाद ये 18 दिसंबर को ब्रेकआउट हुआ है, तो हम कह सकते हैं 2 से 2.5 महीने के बाद जो है ये ब्रेकआउट आया है। और ब्रेकआउट में देखिए यहाँ पर वॉल्यूम बट वो नहीं आया जो मतलब ब्रेकआउट में आना चाहिए, बट ठीक है आप यहाँ पर 5230 रुपये के ऊपर बाइंग कर सकते हैं। 5230 के ऊपर बाइंग करने के बाद आपका यहाँ पर टारगेट इंट्राडे के लिए 5317 रुपये और दूसरा टारगेट यहाँ पर आपको 5400 रुपये है। नेक्स्ट है हमारा आइशर मोटर। तो आइशर मोटर यहाँ पर देखिए अभी ये एक ब्रेकआउट किया था, ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पर रीटेस्ट हो रहा है। रीटेस्ट के बाद हम यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरह से। अभी इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होने दीजिए, ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद आप जो है लॉन्ग जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर गेल। तो गेल को मैंने आपको ब्रेकआउट स्टॉक्स में यहाँ पर दिया हुआ था। यहाँ पर देखिए फाइनली हम अगर यहाँ पर ड्रॉ करें इस तरह से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो इस तरह से देखिए गेल की हमारी जो बाइंग थी वो 85 रुपीज़ पर थी और फाइनली देखिए इसने जो हाई लगाया है वो 129 का लगाया है। अब 129 का हाई लगाने के बाद अब यहाँ पर ऊपर के लेवल पर ये सस्टेन नहीं हो पा रहा है। अब मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, अगर ये 118 के नीचे की क्लोजिंग दे देता है तो आप यहाँ से जो है अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं या फिर इंट्राडे में सेल के ट्रेड बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ग्रासिम। तो ग्रासिम देखिए एक चैनल पैटर्न में काम कर रहा था। चैनल पैटर्न का फाइनली यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद अब देखिए इसके लिए जो सपोर्ट लेवल है वो 900 रुपये का सपोर्ट लेवल है। अगर ये 900 रुपये का लेवल ब्रेक करता है तो फाइनली फिर दोबारा इस चैनल को नीचे लोअर जो है ट्रेंड लाइन है इसको टेस्ट करने के लिए आ सकता है। अदरवाइज अगर ये ब्रेक करता है 925 का लेवल, 925 के ऊपर निकलता है तो आप इंट्राडे में बाइंग के लिए जा सकते हैं। 935 और 945 यहाँ पर हमारे टारगेट हैं। नेक्स्ट है हमारा HCL take. तो HCL take देखिए यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न यहाँ पर फॉर्म हुई है। ये देखिए पहला डबल टॉप यहाँ पर, पहला टॉप यहाँ पर लगा हुआ है और आज जो यहाँ पर लगा हुआ है जो ये कैंडल आप देख रहे हैं, देखिए शूटिंग स्टार कैंडल बनी है, इसको हम दूसरा टॉप हमारा ये बन गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो कैंडल बनी हुई है, देखिए यहाँ पर कंफर्मेशन मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, देखिए कितनी कंफर्मेशन हमारे पास यहाँ पर हो गई है। एक तो यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस है, दूसरा यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बन गया है, तीसरा यहाँ पर शूटिंग स्टार कैंडल बन गई है। सो यहाँ पर तीन कंफर्मेशन है सेल के लिए जाने के लिए। तो 885 रुपए के नीचे आप जो है इंट्राडे में इसको सेल कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल में मैं कंटिन्यू देखिए इंट्राडे में चार्ट पोस्ट करते रहता हूं। मैं एक ऑप्शन ट्रेडर हूं, सो मैं यहाँ पर ऑप्शन के चार्ट पोस्ट करते रहता हूं, बैंक Nifty के चार्ट मैं वहां पर पोस्ट करते रहता हूं और वीकेंड पर मैं जो है ब्रेकआउट स्टॉक्स भी मैं वहां पर पोस्ट करता हूं, उसके हम टारगेट देते हैं और फाइनली मतलब ज़्यादातर मतलब हमारे वो टारगेट जो है मैं उसको अपडेट करता हूं अगले वीकेंड पर। जैसे मैं पिछले वीकेंड पर मैंने कुछ स्टॉक दिए थे, अब मैं उसको अपडेट करूंगा नेक्स्ट कल मैं शनिवार को या फिर संडे को मैं उसको अपडेट करके आपको बताऊंगा कि उस स्टॉक्स ने किस तरह से परफॉर्म किया। HDFC bank banking की वीडियो बना दी है, उसको देख लीजिएगा। हीरो मोटोकॉर्प देखिए अब ये जो नीचे से हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है, ये ट्रेंड लाइन इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ऊपर से ये ट्रेंड लाइन जो आ रही है ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के रूप में यहाँ पर फॉर्म हुई है। अब यहाँ पर जो है देखिए आप यहाँ पर इंट्राडे में बाइंग करना चाहते हैं तो 3150 के ऊपर निकलने के बाद आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा हिंडाल्को। हिंडाल्को को अभी देखिए रेंज ऊपर की जो है 255 रुपये और नीचे की जो है 237 रुपये है। रेंज ब्रेकआउट होने दीजिए, 255 रुपये के ऊपर में भी ये ब्रेकआउट कर सकता है। 255 के ऊपर निकलने के बाद आप यहाँ पर जो है बाइंग के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ICICI bank, banking की वीडियो बना दी उसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा ITC। तो ITC देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है, ये देखिए ये जो लेवल था 205 का 207 का लेवल, ये ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पर देखिए रीटेस्ट करने के लिए आया हुआ है। रीटेस्ट करने के बाद यहाँ पर एक हैमर कैंडल बनी है। मे बी अब यहाँ पर आप जो है 216 रुपए के ऊपर इंट्राडे में बाइंग बना सकते हैं। 218 और 220 यहाँ पर आपके इंट्राडे के टारगेट होंगे। नेक्स्ट है हमारा IOC। तो IOC ने देखिए यहाँ पर अपना ट्रिपल बॉटम ट्रिपल टॉप pattern यहाँ पर बना दिया है। फर्स्ट टॉप यहाँ बना हुआ है, दूसरा टॉप ये है और तीसरा टॉप ये बना हुआ है। मे बी यहाँ पर ये थोड़ा सा नीचे आ सकता है। कहाँ तक आ सकता है, ये जो ट्रेंड लाइन मैंने नीचे से ड्रॉ करके रखी हुई है यहाँ तक इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट करने के लिए आ सकता है। नेक्स्ट है हमारा इन्फोसिस। इन्फोसिस ने भी ब्रेकआउट दे दिया आज, बट यहाँ पर वॉल्यूम सपोर्ट नहीं कर रहा है। सो यहाँ पर जो है देखिए इसका जो हाई लगा हुआ है 1195 का, एक बार इसकी 1200 के ऊपर क्लोजिंग आने दीजिए। 1200 की क्लोजिंग आ जाएगी तो वहां पर क्लियर हो जाएगा कि ये ब्रेकआउट रियल है या फेक है, वहां पर ये पता चल जाएगा। 1200 के ऊपर क्लोजिंग आती है तब हम यहाँ पर जो है लॉन्ग कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा JSW steel. JSW steel देखिए ये भी एक रेंज में काम कर रहा है। फाइनली देखिए ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। 350 के पास यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था, 350 से फाइनली इसने जो हाई लगाया 375 का लगाया। अब एक बार इस पे 375 के ऊपर ही क्लोजिंग आने दीजिए। 375 की क्लोजिंग के ऊपर हम जो बाइंग के लिए जा सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर चैनल पैटर्न में ये काम कर रहा है। अगर चैनल पैटर्न को ये नीचे की तरफ ब्रेक कर दे या फिर ये 350 के नीचे ही क्लोजिंग दे दे, फिर यहाँ पर हम सेल के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा LT। तो LT देखिए यहाँ पर मैंने आपको पिछले वीक में जो है मैंने इसको ब्रेकआउट स्टॉक्स में आपको दिया था 1170 रुपये के ऊपर बाइंग करने के लिए। तो फाइनली यहाँ पर देखिए 1300 का यहाँ पर हाई लग चुका है। अब यहाँ पर अपना थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लीजिए और पिछले दिन का स्टॉप लॉस लगाकर आप यहाँ पर जो इसको कंटिन्यू ट्रेड कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा मारुति। तो मारुति देखिए यहाँ पर एक ब्रेकआउट किया, यहाँ पर ये लेवल देखिए ध्यान से 7330 के आसपास इसका एक रेजिस्टेंस लेवल था। रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद जो है ये कंटिन्यू देखिए 10-15 दिनों से यहाँ पर सस्टेन कर रहा है, क्योंकि ऊपर भी इसके पास एक रेजिस्टेंस था, वो रेजिस्टेंस था 8000 का लेवल। ये जो आप ऊपर ये जो लाइन देख रहे हैं ये एक रेजिस्टेंस लेवल है। तो फाइनली देखिए यहाँ पर ये इस रेजिस्टेंस को निकाल नहीं पाया 8000 के लेवल को, और फाइनली देखिए आज इसने नीचे की तरफ ब्रेकआउट दे दिया है। अब इसको मंडे के लिए आप क्लियर कट यहाँ पर सेल के लिए जाइए, आप यहाँ पर सेल के लिए जा सकते हैं। 7540 रुपए के नीचे जैसे निकलता है आप सेल के लिए जा सकते हैं। ये जो नीचे से मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है यहाँ तक में भी आ सकता है मारुति सुजुकी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा नेस्ले। तो नेस्ले देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट स्टॉक्स मैंने यहाँ पर दिया हुआ है आपको, इसने ब्रेकआउट दिया हुआ है, बट ब्रेकआउट देने के बाद अब ये कंटिन्यू रीटेस्ट कर रहा है। यहाँ पर बाइंग के लिए अगर आपको जाना है तो यहाँ पर 18,750 के ऊपर क्लोजिंग आती है, तब आप बाइंग के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा रिलायंस। तो रिलायंस के लिए भी ये ट्रेंड लाइन देखिए, ये जो ट्रेंड लाइन है ये कंटिन्यू हम 2 वीक से देख रहे हैं। इस ट्रेंड लाइन के आसपास ही रिलायंस सस्टेन करता है, ऊपर निकलता है, नीचे आता है। फाइनली जो है अभी ना ऊपर जा पा रहा है ना नीचे जा पा रहा है। मे बी अगर ये नीचे की तरफ ब्रेकआउट करता है तो आप यहाँ पर 1850 के टारगेट के लिए सेल के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा श्री सीमेंट। तो श्री सीमेंट के लिए देखिए अभी यहाँ पर एक ये देखिए मैंने जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखा हुआ है और नीचे जो सपोर्ट है इसकी ये 23,450 के आसपास है। तो मे बी इसको अभी ट्रेंड लाइन को क्रॉस करने दीजिए, ट्रेंड लाइन के ऊपर की जब क्लोजिंग आती है फिर इसको बाइंग के लिए देखिए। नेक्स्ट है हमारा सनफार्मा। सनफार्मा ने भी देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था 560 के लेवल पर। 560 के लेवल पर आप देखिए सेम पैटर्न बन रहा है जैसा अल्ट्राटेक सॉरी श्री सीमेंट में बन रहा था उसी तरह का सेम पैटर्न यहाँ पर बना हुआ है। अगर ये ट्रेंड लाइन को ऊपर की तरफ क्रॉस करता है तब तो हम बाइंग के लिए जाएंगे, मींस 590 के ऊपर निकलता है तो बाइंग के लिए जाएंगे। अगर हमको यहाँ पर इस नीचे वाली ट्रेंड लाइन के आसपास मिलता है तो ये हमारे लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी बाइंग के लिए। नेक्स्ट है हमारा TCS। तो TCS देखिए डबल टॉप पैटर्न यहाँ पर बना रहा है, इसको ध्यान से देखिए, मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूंगा। ये देखिए डबल टॉप पैटर्न यहाँ पर बनाया हुआ है, पहला टॉप ये लगा हुआ है, दूसरा टॉप जो है आज ये यहाँ पर लग चुका है। तो मे बी मंडे के सेशन में ये नीचे की तरफ आ सकता है, तो इस पर नजर बनाकर रखिएगा। नेक्स्ट स्टॉक है, चलिए नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे हमारा टाटा मोटर्स। तो टाटा मोटर्स देखिए ट्रायंगल पैटर्न में काम कर रहा है। ट्रायंगल पैटर्न को जैसे ही ब्रेक करेगा तो यहाँ पर हम बाइंग या सेलिंग कर सकते हैं। मे बी ये टाटा मोटर्स ऊपर की तरफ ब्रेक कर सकता है, नजर बना के रखिएगा। 185 रुपए के ऊपर हम यहाँ पर क्लियर कट बाइंग के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा टाटा स्टील। तो टाटा स्टील देखिए यहाँ पर फ्लैग पैटर्न के ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर रीटेस्ट कर रहा है। अब यहाँ पर मे बी एक डोजी कैंडल बने या कोई हैमर कैंडल बने, उसके बाद हम यहाँ पर बाइंग के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा टेक महिंद्रा। तो टेक महिंद्रा देखिए यहाँ पर अब इसके लिए जो 950 का लेवल है ये इसके लिए एक हर्डल है। 950 का लेवल एक बार निकलने दीजिए, फिर हम यहाँ पर बाइंग के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है टाइटन, जबरदस्त स्टॉक। देखिए टाइटन मैंने यहाँ पर आपको जो दिया था वो 1400 क्लोजिंग के ऊपर दिया था कि 1400 क्लोजिंग के ऊपर आप यहाँ पर बाइंग करिए और फाइनली यहाँ पर देखिए टारगेट 1500 का टारगेट था, 1500 का टारगेट यहाँ पर अचीव हुआ, जो हाई लगाया इसने 1525 का लगाया। तो मे भी देखिए यहाँ पर कंटिन्यू 1 2 3 4 5 6 दिनों से कंटिन्यू यहाँ पर जो है एक अप ट्रेंड चल रहा है। 6 दिनों से कंटिन्यू यहाँ पर कोई गिरावट नहीं आई है, तो मे भी यहाँ पर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, इसका ध्यान रखिएगा। अगर ये 1525 के ऊपर निकलता है तो आप जो है बाइंग के लिए जा सकते हैं, टारगेट 1550 के आसपास का रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा UPL। तो UPL देखिए ये जो ट्रेंड लाइन मैंने आप लोगों को ड्रॉ करके बताई हुई है, इस ट्रेंड लाइन से देखिए फाइनली मैंने बताया था कि अगर बाउंस बैक लेना है तो ये परफेक्ट जगह है, अदरवाइज ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तो हम सेल के लिए देखेंगे। अभी यहाँ पर देखिए इसके लिए जो दूसरा हर्डल है वो 465 466 रुपए के आसपास है। 466 रुपए का लेवल निकालेगा तो फिर हम जो है यहाँ पर 490 के लिए ट्रेड कर सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए हमारा अल्ट्राटेक सीमेंट। तो अल्ट्राटेक सीमेंट देखिए यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न में काम कर रहा है, असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न इसको हम बोलते हैं। ये देखिए ये जो ऊपर से एक रेजिस्टेंस होता है, नीचे से एक ट्रेंड लाइन आती है, तो हम इसको बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। देखिए ट्रायंगल पैटर्न भी कई तरह के होते हैं, symmetrical triangle pattern, ascending triangle pattern, descending triangle pattern. तो वो अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड के हिसाब से डिपेंड करता है कि स्टॉक कैसा है और डाउन ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में है, तो उस तरह से हम पैटर्न ड्रॉ करते हैं। अब यहाँ पर अल्ट्राटेक सीमेंट में भी ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो सकता है, 5250 के ऊपर निकलता है तो आप यहाँ पर जो है पोजीशन बना सकते हैं। यहाँ पर टारगेट हमारा 5500 और 6000 रुपए का है। नेक्स्ट और लास्ट स्टॉक है हमारा विप्रो। तो विप्रो देखिए कंटिन्यू यहाँ पर आप देखें तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 3 महीने हो चुके हैं, 3 महीने से एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। 365 ऊपर की रेंज है और 333 नीचे की रेंज है, तो ये 32 पॉइंट्स के रेंज में ऊपर से नीचे ऊपर से नीचे ट्रेड कर रहा है। अब इसके लिए ये जो मैंने नीचे से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है सबसे इंपॉर्टेंट अब इसके लिए यही है। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है तो मे बी ये 335 के लेवल आपको दिखा सकता है, 335 का लेवल ब्रेक करता है तो 316 के लेवल दिखाएगा। यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर अगर 300 368 का लेवल निकालता है तो हम यहाँ पर जो है 384 385 के लेवल के लिए जा सकते हैं। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करिए। देखिए वीडियो बनाने में थोड़ी मेहनत लगती है, सो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की वीडियो में। जय हिंद।